आकांक्षी जिला चंबा में वन विभाग की केएफडब्ल्यू परियोजना के तहत जिले में वर्म कम्पोस्ट यूनिट की स्थापना की गई है। इसके अंतर्गत जिले में 38 ग्रामीण वन प्रबंधन समितियों का गठन किया गया है और समितियों द्वारा केंचुआ खाद बनाने का कार्य किया जा रहा है। इस योजना के तहत जिले में द्रमण, ओड़ा तथा टपूण सोसाइटी गठित की गई है। वन मंडल अधिकारी चंबा रजनीश महाजन ने बताया कि केएफडब्ल्यू एक वित्त पोषित हिमाचल प्रदेश वन पारिस्थितिकी तंत्र जलवायु प्रूफिंग योज परियोजना है। वन मंडल चंबा और डलहौजी द्वारा इस केंचुआ खाद को उपयोग में लाया जा रहा है। इसके अलावा केंचुआ खाद को प्रदेश के अन्य जिलों में भी बेचा जा रहा है। इस केंचुआ खाद को तैयार कर रहे चंबा जिला के द्रमण पंचायत के रहने वाले अमर प्रकाश के अनुसार वन विभाग के सहयोग से उनकी सोसाइटी बनी है और वो खाद तैयार कर मार्केट में बेच रहे हैं। एक साल के भीतर 105 क्विंटल खाद बेच चुके हैं। इस व्यवसाय से कई अन्य साथी भी जुड़े हैं और अच्छी आमदन कर रहे हैं। ग्रामीण वन प्रबंधन समिति द्रमण की प्रधान सुनो देवी के अनुसार सामूहिक तौर पर केंचुआ खाद तैयार की जा रही है। उन्होंने बताया कि केंचुआ खाद तैयार करने के लिए बान, गुलाबी बुराश के अलावा उपलब्ध अन्य पेड़ों की सूखी पत्तियों के साथ गोबर का घोल बनाकर पिट में डाल दिया जाता है और खाद में डालने जाने वाले केंचुए जो वन विभाग की ओर से उपलब्ध करवाए जाते हैं, पिट में तीन माह के भीतर केंचुआ खाद तैयार की जाती है। द्रमण बीट के वन रक्षक गजेंद्र वर्मा के अनुसार उनकी बीट में तीन सोसाइटियाँ बनी हैं। अभी तक खाद दस रुपए प्रति किलो के हिसाब से बिकी है। इससे सोसाइटी को काफी लाभ मिल रहा है।
एफ एम एस द्रमण की नाम से हमारी सोसाइटी है, जो डिस्ट्रिक्ट चंबा में है, और उसकी तरफ से हमें ये वर्मी कंपोस्ट पिट बनाने के लिए हमें एक लाख तीस हज़ार रुपये मिला था, जिसके जिसमें ये हमने ये पिट बना के और उसमें जो गांव के दस लोग हैं वो इनमें वर्मी कंपोस्ट खाद तैयार करके और बाहर भेज रहे हैं। जैसे हमने कुल्लू में भेजा है, यहाँ अपना डिस्ट्रिक्ट चंबा के चुवाड़ी में भेजा है, और अभी तक हमारे पास और भी मांगे आ रही हैं। तीन सौ क्विंटल की डिमांड है इस समय हमारे पास, और ये लोग जो है इसमें काम कर रहे हैं, जो हमारे ग्रुप के दस बारह दस आदमी, और उनके लिए अच्छा रोजगार भी प्रदान हो गया है और फॉरेस्ट की सहायता से, और साथ ही ये बेच के अपना गुजर बसर कर रहे हैं कि जो खाद है वो दस रुपये के किलो के हिसाब से बिक रही है।